लेंटिक इकोसिस्टम की कुछ प्रॉपर्टीज ऐसी हैं जो उसको मरीन इकोसिस्टम और जो रनिंग वाटर इकोसिस्टम है उससे डिफरेंशिएट करती हैं। इसमें एक प्रॉपर्टी जो है वो थर्मल स्ट्रैटिफिकेशन की है। थर्मल का मतलब कि हीट और स्ट्रैटिफिकेशन लेयर्स, इसका मतलब है कि जो लेक्स हैं, जो खड़ा पानी है उसके अंदर जो है वो पानी का टेम्परेचर जो है वो चेंज हो गया है। ऊपर की जो लेयर है उसमें पानी का टेम्परेचर डिफरेंट है, जो नीचे की लेयर है उसमें पानी का टेम्परेचर जो है वो डिफरेंट है। ये थर्मल स्ट्रैटिफिकेशन की वजह पानी जो है, जो वाटर इटसेल्फ है, वो जो एक केमिकल कंपाउंड है, उसकी कुछ यूनिक प्रॉपर्टीज की वजह से है। जो वाटर है उसकी डेंसिटी जो है वो डिफरेंट टेम्परेचर पर डिफरेंट होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है वो dense water at four degree centigrade होता है। मीन सबसे ज़्यादा जो उसकी डेंसिटी है जब वो हैवी है वो फोर डिग्री सेंटीग्रेड है और ऑटोमेटिकली जो चीज़ हैवी है वो नीचे जो है वो बैठ जाती है। अब हम अगर अपने जहन में किसी भी जो है वो झील या तालाब का जो है वो जो है वो उसको विजुअलाइज कर लें थोड़ी देर के लिए, तो हमें बहुत सारी ऐसी जगह मिलेंगी जहाँ पे कि कुछ झीलें जो हैं, जिस वक्त विंटर सीजन आता है तो उसकी सरफेस जो है वो बिल्कुल जम जाती है, वहाँ बर्फ जम बर्फ जम जाती है, जबकि नीचे जो है उसके पानी होता है और जो है पानी में जिंदगी जो है वो रवां दवां होती है। इसका मतलब ये हुआ कि ऊपर की जो लेयर है उसका टेम्परेचर जो है नीचे की लेयर जो है वाटर की उससे डिफरेंट हो गया है। अब हमेशा ये जहन में रखिए कि जो टेम्परेट रीजन्स हैं, यानी कि जो ठंडे इलाके हैं, वहाँ पे पाए जाने वाली जो झीलें हैं उनमें ये जो थर्मल स्ट्रैटिफिकेशन का अमल होता है ये साल में दो दफ़ा होता है, एक जो है स्प्रिंग और एक जो है वो फॉल के अंदर, विंटर और जो है वो समर के अंदर होता है। और स्प्रिंग और फॉल के अंदर जो है वो तमाम के तमाम लेक्स जो हैं उसमें जो पूरे का वो पानी है उसका टेम्परेचर जो है वो एक दफ़ा जो है बिल्कुल एक जैसा हो जाता है। इस तरह जो ऐसे इलाकों में पाई जाने वाली लेक्स या पाउंड्स हैं जो कि गर्म इलाकों में पाए जाते हैं, वहाँ पे ये अमल सिर्फ जो है वो विंटर सीजन में होता है और उसके बाद जो है वो एक बार वो सीज़न आता है जिस वक्त तमाम का तमाम पानी उस लेक में पाए जाने वाला उसका टेम्परेचर जो है वो एक हो गया है। जैसे आजकल जो है वो सैफुल मलूक झील जो है उसके ऊपर का जो सरफेस वाटर है वो बिल्कुल बर्फ़ की तरह जम गया है और वहाँ पे जो है वो आइस स्केटिंग का जो है वो खेल खेला जा रहा है, लेकिन पानी जो है वो नीचे है और ज़िंदगी और वहाँ पे जो एनिमल्स हैं, वहाँ जो प्लांट्स हैं वो वहाँ पर पाए जाएंगे और वो वहाँ पाए जा रहे हैं। जैसे ही जो है वो गर्मियाँ आएंगी, जैसे ही स्प्रिंग सीजन आएगा, वो बर्फ़ जो है वो पिघलनी शुरू हो जाएगी। अब ये जो थर्मल स्ट्रैटिफिकेशन है इसका क्या इफेक्ट है, इस थर्मल स्ट्रैटिफिकेशन को अगर हम देखें तो हमारे पास एक जो लेक है उसमें तीन लेयर्स वाटर की बन जाती हैं। सबसे जो ऊपर का वाटर है इनफैक्ट वो बिल्कुल जो एयर है उसके साथ उसका जो है वो कांटेक्ट है, लिहाजा एयर का जो टेम्परेचर है वही उस सरफेस वाटर का टेम्परेचर हो जाएगा। और जिस वक्त जो है वो वो जो विंड है ऊपर की वो उस जो है वाटर के साथ मिक्स होगी। अगर वो विंटर सीजन है तो वो उस पानी के जो है वो मॉलिक्यूल्स को ठंडा कर देगी और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो वहाँ पे बर्फ़ जमना शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर वो जो है समर सीजन है तो यही विंड जो है उस वाटर के मॉलिक्यूल्स को जो है वो जो है गर्म कर देगी और वो जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक प्रोसेस के थ्रू जो है, चूंकि लाइटर चीज़ हमेशा जो है वो नीचे की तरफ जाती है तो ऑटोमेटिकली वो जो वाटर के लेयर है वो नीचे की तरफ मूव करेगी। तो जब हम थर्मल स्ट्रेटिफिकेशन देखते हैं तो इसमें हमें जो फर्स्ट अपर मोस्ट लेयर है उसको हम कहते हैं एपीलेमिनन। ये जो एपिलिमिनन है यहाँ पे हम जो है वो इस लेक की डेप्थ के अकॉर्डिंगली उसके अंदर जो है वो स्ट्रेटिफिकेशन देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल उसकी डेप्थ जो है वो 50 मीटर तक है, तो जो टेम्परेचर है उसको हम जो है वो एक्स एक्सिस के अलोंग ड्रॉ करते हुए ये देखें, ये जो 4 डिग्री का जो है वो टेम्परेचर है और ये 4 डिग्री के टेम्परेचर से ये शो हो रहा है कि जैसे जैसे उस लेक की जो है वो डेप्थ बढ़ती जाएगी उसमें जो है ये लेयरिंग जो है वो होती चली जाएगी। ये एपिलिमिनन बिल्कुल अपर मोस्ट लेयर जो कि सर्दियों में जम जाएगी, बर्फ़ की तरह जम जाएगी, लेकिन गर्मियों के अंदर जो है वो पिघल जाएगी। और ये दरमियान वाली लेयर दैट इज मेटालिमनन, ये जो मिडल लेयर है ये बेसिकली जो है वो एक यहाँ का जो अगर हायर टेम्परेचर है गर्मियों में तो उसको एक ग्रेजुअली जो है कम करती हुई इस लेयर के अंदर मेंटेन करेगी, और अगर सर्दियां हैं तो बहुत जो है वो जो है लो टेम्परेचर है तो वो फिर इसको ग्रेडियंट वाइज जो है आहिस्ता आहिस्ता कम करती हुई मिलेगी। मींस ये वाली एक लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मिडल लेयर जो है वो कैरेक्टराइज करती है by a steep gradient in temperature and it demarcated by the region above epilimnion and below hypolimnion. Means ये एक डिमार्केशन जो है वो कर देती है, ये ऊपर वाला पानी जो है वो गर्म है और नीचे वाला पानी जो है वो 4 डिग्री सेल्सियस के ऊपर उसका टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट है। तो ये जो है जो ऊपर के पानी का जो टेम्परेचर ज़्यादा है या कम है वो इसके अंदर एक ग्रेडियंट के एक आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली जो है वो कम या ज़्यादा होगा, लेकिन ये जो लेयर है ये पानी के नीचे वाले टेम्परेचर को जो कि उसके बॉटम में है उसको जो है वो बहुत ठंडा होने से, जमने से, जो है वो बहुत गर्म होने से जो है वो प्रिवेंट करती है। और यही वो लेयर है जिसकी वजह से जो है इस लेक के अंदर ज़िंदगी जो है बावजूद बहुत सर्दी के बावजूद बहुत गर्मी के जो है वो रवां दवां रहती है। तो मेटालिमनन जो है वो एक बैरियर है that prevents the mixing and heat exchange between this epilimnion and hypolimnion. तो ये जो है वो लेयर जो है वो मिक्सिंग ऑफ जो है वो हॉट और यहाँ बहुत लो टेम्परेचर का वाटर जो है उसको इस बॉटम से रोकती है। और hypolimnion that is the deepest layer of uniformly cold water that does not mix with the upper layers and it has low circulation. The colder water within the hypolimnion is at its maximum density और यहाँ टेम्परेचर जो है वो 4 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो मेंटेन रहता है। यही वो लेयर है जिसकी वजह से जो है वो फिशेज या ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे, इस लेयर में आ जाएंगे। गर्मियां हैं तो गर्मियों को गुजार लेंगे, सर्दियां हैं तो इस जो है वो लेयर में आके सर्दियों को गुजार लेंगे। और फिर जिस वक्त स्प्रिंग और फॉल आएगा तो तमाम के तमाम जो हैं वो ऑर्गेनिजम्स वो ऑल टुगेदर इसके अंदर सर्कुलेट करेंगे। थर्मल स्ट्रेटिफिकेशन को यहाँ से भी देखा जा सकता है और जैसा कि पहले बताया कि इसमें जो है वो सीजन्स इंपॉर्टेंट है। सो ये एक सीजनल फिनोमेना है। सीजनल फिनोमेना जो है वो कहाँ से स्टार्ट होता है? लेट स्प्रिंग मीन समर की तरफ है एंड लेट फॉल जैसे ही जो है वो विंटर स्टार्ट होने वाला है इन टेम्परेट रीजन जो कि ठंडे इलाके हैं। समर के अंदर जो है वो अपर लेयर ऑफ वाटर जो है ग्रेट लेक्स की या लेक्स की जो है एपिलिमनन उस लेयर को कहेंगे, वो जो है वो ज्यादा वार्म हो जाती है चूंकि सूरज की रोशनी डायरेक्ट पड़ रही है और जो कूलर वाटर है वो सेपरेट हो जाता है। अगेन लेयरिंग जो है वो हो जाती है। इस तरह जो है वो दो एडिशनल लेयर्स बन जाती हैं क्योंकि ऊपर का वाटर बहुत जो है वो ज्यादा गर्म हो गया, इसलिए वो एपिलिमनन लेयर बन जाएगी। जो उसके दरमियान वाली मिडल लेयर है दैट इज मेटालिमनन, और फिर जो है नीचे वाली जहां पे एक कांस्टेंट यूनिफॉर्म जो है टेम्परेचर रहेगा, कूलर टेम्परेचर रहेगा, जहां वाटर की डेंसिटी जो है वो अपनी मैक्सिमम पीक के ऊपर होगी, 4 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर होगी, वो हाइपोलिमनन लेयर बन जाएगी। और ये हाइपोलिमनन लेयर चूंकि डेंसर है लिहाजा वो वाटर नीचे रहेगा। During the winter there is no stratification as the lake cool and overall temperature of the lake is uniform. यहाँ पे जो है वो आप इस सीजनल पैटर्न को देख सकते हैं कि ये जो सरफेस वाटर है ऊपर वो उसका जो टेम्परेचर है वो 15 टू 20 डिग्री तक जो है वो चला गया है और नीचे जो है वो हाइपोलिमनन का जो है वो 4 डिग्री से मैक्सिमम जो है वो 10 डिग्री तक जो है वो रहता है। उसके बाद जैसे ही जो है वो फॉल का सीजन आता है, एंटायर लेक जो है चूंकि उसमें टेम्परेचर आउटर जो टेम्परेचर है वो बैलेंस हो गया है, वो ना बहुत ज्यादा कोल्ड है ना बहुत ज्यादा गर्म है, लिहाजा एंटायर जो लेक है उसका टेम्परेचर जो है वो यूनिक जो है या यूनिफॉर्म हो गया मोर और लेस। और ये एक इम्पॉर्टेंट फिनोमेना है क्योंकि ये ज़रूरी है उन लेक्स के अंदर जो ज़िंदगी है उसको मेंटेन करने के लिए। कैसे कि जिस वक्त यहाँ पे मिक्सिंग ऑफ वाटर होती है, इट मीन्स कि बहुत सारे डेड ऑर्गेनिज्म, प्लांट्स, एनिमल्स वो इस बॉटम के ऊपर जो है वो आके जो है वो गिर जाते हैं, वो उनकी डिकम्पोजिशन होती है।
तो बहुत न्यूट्रिएंट्स जो हैं यहाँ पे सबसे ज़्यादा डिपॉजिट हो जाएंगे, तो इसका जो है वो बॉटम वो न्यूट्रिएंट एनरिच हो जाएगा। जिस वक्त ये जो है वो टर्न ओवर होता है, जिस वक्त जो है फॉल सीजन होता है और स्प्रिंग सीजन होता है, तो पूरी लेक का जो वाटर है, जो ऊपर गर्म वाटर है वो ऑटोमेटिकली नीचे आएगा, नीचे का जो है ठंडा ऊपर जाएगा, तो ये नीचे वाला ठंडा जो अपने साथ न्यूट्रिएंट्स ऊपर ले जाएगा। इस तरह पूरी लेक के अंदर जो है वो न्यूट्रिएंट्स इक्वली जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। विंटर में जो है वो ऊपर की लेयर उसका टेम्परेचर डिफरेंट हो गया, जीरो डिग्री हो गया, और जो है वो नीचे जो हाइपोलिमनियन है जहाँ जिंदगी रवां दवां है वहाँ फोर डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। स्प्रिंग के अंदर अगेन टर्नओवर होगा, यहाँ पे टेम्परेचर ना बहुत ठंडा है ना बहुत कम है, एंटायर लेक के अंदर जो है वो तमाम का तमाम जो वाटर सर्कुलेट कर रहा है, उसका टेम्परेचर जो है वो यूनिफॉर्म है, और ये जो नीचे वाला पानी है ये अपने साथ न्यूट्रिएंट्स ऊपर लेके जाएगा, ऊपर से नीचे लेके आएगा। इस तरह जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो इक्वली जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे इस जो है वो तमाम लेक के अंदर। इन जो है वो न्यूट्रिएंट्स की अवेलेबिलिटी की वजह से हम लेक्स को जो है अमूमन टू टाइप्स की लेक्स में डिवाइड करते हैं। एक होती हैं यूट्रॉफिक लेक्स और एक होती हैं हेट्रोट्रॉफिक लेक्स। यूट्रॉफिक लेक्स वो होती हैं जिसमें न्यूट्रिएंट्स जो है वो अबंडेंट हों, इसका मतलब है कि वहाँ पे एल्जी फंजाई जो है वो बहुत जो है वो ग्रो करेगी और उसके जो जितनी एल्जी फंजाई हैं, जितने प्रोड्यूसर्स हैं, वैरायटी ऑफ प्रोड्यूसर्स वहाँ ग्रो करेंगे, उतने ही कंज्यूमर्स या दूसरी बायोटिक कम्युनिटीज जो कि उसके ऊपर डिपेंडेंट है उनकी डाइवर्सिटी वहाँ पर होगी और वो उसको जो है खाएंगी, कंज्यूम करेंगी और लाइफ साइकिल जो है वो चलता रहेगा। हेट्रोट्रॉफिक लेक्स वो हैं जिनके अंदर जो है वो न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है, वहाँ कोई ना कोई जो है वो जियोलॉजिकल मसला जो है प्रॉब्लम हो सकती है, मींस लेक की कोई डायमेंशन हो सकती है, लेक के अंदर कोई प्रॉब्लम हो सकती है, कोई ज़मीन ऐसी हो सकती है कि वहाँ पे नीचे जो रॉक्स हैं वो कोई ज़्यादा सॉल्ट या स्पेसिफिक किस्म की कोई चीज़ ज़्यादा प्रोड्यूस कर रही है, जिसकी वजह से जो उसमें न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो सर्कुलेट नहीं हो पा रहे, और जब न्यूट्रिएंट सर्कुलेट नहीं होंगे तो वो लाइफ फॉर्म्स जो हैं, चाहे प्लांट्स हैं चाहे एनिमल्स हैं, उनको लेस सपोर्ट करेंगी। यहाँ पे भी हम थर्मल स्ट्रैटिफिकेशन देख सकते हैं। थर्मल स्ट्रैटिफिकेशन जो है ये ऑक्सीजन की जो है कॉन्सेंट्रेशन है उसको भी जो है वो इफेक्ट करती है। कैसे? अगर विंटर है जो है वो डेप्थ जो है किसी भी लेक की वो 15 मीटर है, तो जो हाइपोलिमनियन जो कि बिल्कुल लोएस्ट लेयर है उसमें जो ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन है वो मैक्सिमम हमारे पास जो है वो 12 ppm तक जा सकती है। जबकि यही जो है वो लेयर अगर हम समर में देखें तो सेम जो है वो डेप्थ की लेक के अंदर हमारे पास जो है वो जो टेम्परेचर है वो अगर 15 है तो उसके अंदर जो ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन है वो मोर देन 15 ppm हो गई है। टेम्परेचर जैसे रेज कर रहा है उसकी जो है ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन रेज कर रही है। तो ये जो ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन है ये वहाँ के जो ऑर्गेनिजम्स हैं, स्पेशली एनिमल्स हैं, जिन्होंने रेस्पायर करना है, उसके लिए इम्पॉर्टेंट है। ये ऑक्सीजन कहाँ से आ रही है? ये ऑक्सीजन जो है वो डिसॉल्व फॉर्म में यानी एटमॉस्फेयर से मिक्स भी हो रही है वाटर में, और जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो एल्जी है, जो फंजाई है, जो प्लांट्स हैं वहाँ पर, वो जो फोटोसिंथेसिस करते हैं उसका एक इम्पॉर्टेंट बाय प्रोडक्ट जो है वो ऑक्सीजन है, और ये वही ऑक्सीजन है जो कि एनिमल्स जो है वो इस्तेमाल करते हैं पानी के अंदर।